तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि प्राइम नंबर और कॉम्पोजिट नंबर्स में क्या डिफरेंस है, यानी कि अभाज्य संख्या किसे कहते हैं और भाज्य संख्या किसे कहते हैं। उसी तरीके से हम सारी दी गई संख्याओं का एक और क्लासिफिकेशन कर सकते हैं और वो क्लासिफिकेशन होता है even and odd numbers. Even को हिंदी में बोलते हैं सम संख्या, ऑड को हम लोग बोलते हैं विषम संख्या। ठीक है, तो इवन और Odd Numbers का हम कैसे पता लगाएंगे कि दी गई संख्या इवन नंबर है या फिर सम संख्या है या फिर वो एक Odd नंबर है, विषम संख्या है। तो उसका एक बहुत ही सीधा सा रूल होता है। तो रूल हमारा ये बोलता है कि जो संख्या दी हुई कोई भी संख्या अगर दो का एक गुणज है, इसका मतलब क्या हो गया कि अगर उस संख्या में दो का पूरा पूरा भाग चला जाता है और शेषफल अगर जीरो बचता है तो वो सम संख्या कहलाती है, यानी कि इवन नंबर कहते हैं हम उसको। तो इसका क्या मतलब हो गया कि जिसमें दो का पूरा पूरा भाग चला जाए। अब दो का भाग पूरा पूरा किस संख्या में जाता है? जिस संख्या में इकाई के स्थान पर, इकाई यानी कि यूनिट के प्लेस पर जिसमें जीरो, दो, चार, छः या आठ हो, वह संख्या सम संख्या कहलाती है, क्योंकि उसमें हमेशा दो का पूरा पूरा भाग चला जाएगा। ठीक है, तो अगर हम दस तक की गिनती में देखें कि कौन-कौन सी संख्याएं हमारी सम संख्या हैं और कौन सी संख्या हमारी विषम संख्या है, तो इस गिनती में हम आसानी से ये देख सकते हैं। सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे, दो का भाग किस किस में जाएगा। ठीक है, तो क्या एक में दो का पूरा पूरा भाग जाता है? नहीं जाता है। क्या दो में दो का पूरा पूरा भाग जाता है? हाँ, चला जाएगा, क्योंकि इसमें शेषफल जीरो बचेगा, एक बार भाग जाएगा। फिर तीन में भाग नहीं जाएगा क्योंकि शेषफल एक बचता है। फिर चार में पूरा पूरा भाग चला जाएगा, पाँच में नहीं जाएगा, छः में चला जाएगा, सात में नहीं जाएगा, आठ में चला जाएगा, नौ में नहीं जाएगा, दस में चला जाएगा। तो इसमें हम ये आसानी से देख सकते हैं कि अगर हम एक सीरीज दे रखी है, अगर हम गिनती को पूरा लाइन से लिखते हैं तो एक छोड़ के एक हमारा इवन नंबर होता है। ठीक है, एक छोड़ के एक हमारी सम संख्या होती है। अब यहाँ पे हमने रूल क्या बना दिया, इसका रूल यह है कि जिस संख्या के अंत में जीरो, दो, चार, छः या आठ आ जाए वो सम संख्या की गिनती में आ जाती है। अब इसको आपको रटने की अलग से जरूरत नहीं है, ये सीधा सीधा दो का पहाड़ा है, इसमें बस हमने जीरो अलग से लगा दिया दस की जगह पे, है ना। दो का पहाड़ा हम कैसे बोलते हैं, दो, दो दूना चार, दो तिया छः, दो चौके आठ और दो पंजो दस। तो केवल वही अंक यहाँ पर हैं जो हमारे दो के पहाड़े में आते हैं, इसलिए आपको कंफ्यूज होने की या फिर इससे डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, अब हम यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल लेते हैं और उन एग्जाम्पल में आपको ये बताना है कि दी गई संख्या सम संख्या है या नहीं है। ठीक है, तो जो संख्या सम नहीं होगी वो विषम हो जाएगी। इसका मतलब एक, तीन, पाँच, सात और नौ ये सारी की सारी हमारी विषम संख्याएं हैं। ठीक है, अब मैं यहाँ पे कुछ नंबर्स लिख रहा हूँ और आपको ये देखना है कि ये जो मैं यहाँ पे संख्या लिख रहा हूँ, क्या ये संख्या सम संख्या है या फिर ये एक विषम संख्या है। ठीक है, तो ये नंबर्स हम यहाँ पे कुछ लिख लेते हैं। अगर आप लोग cbse की बुक में से पढ़ेंगे तो ये सारे के सारे आपको एग्जाम्पल्स एज it is वहाँ पे मिल जाएंगे एनसीईआरटी की बुक में। ठीक है, तो अब हम यहाँ पे चेक करते हैं कि कौन सी हमारी सम संख्या है और कौन सी हमारे यहाँ पे विषम संख्या है, ठीक है। अब इसमें हम लोग देख लेते हैं। तो हमारा रूल क्या है, जिनके अंत में दो, चार, छः या आठ जाए वो दो से पूरी पूरी भाग जाएगी और इसलिए वो हमारी इवन नंबर कहलाएगी। तो ये बताइए 350 अंत में कितना आ रहा है, जीरो, यानी कि इसमें दो का पूरा पूरा भाग जाएगा। तो अगर इसमें दो का पूरा पूरा भाग जा रहा है तो ये हो गया हमारा इवन नंबर, सम संख्या बन गई है, ठीक है। तीन सौ इक्यावन, अब इसमें अंत में एक आ रहा है जिसमें दो का भाग नहीं जाएगा, तो ये हमारी क्या बनी, ऑड नंबर, ठीक है, या फिर विषम संख्या। इसी प्रकार से इसके केवल हमको लास्ट की डिजिट देखनी है कि क्या है, इकाई के अंक में क्या आया है, केवल वो हमको देखना है। तो चार आठ छः दो, इकाई पे क्या आया, दो आया, यानी कि ये क्या बना हमारा इवन नंबर बना। यहाँ पे इकाई में एक आया, ये ऑड बना। यहाँ पे इकाई में छः आया, ये इवन बना। हमको पूरे नंबर से मतलब भी नहीं है, हमको सिर्फ और सिर्फ इकाई से मतलब है कि उसमें दो चार छः आठ जीरो आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो इस तरीके से आप किसी भी दी गई संख्या में देख के ये बता सकते हो कि वो संख्या हमारी इवन नंबर है या ऑड नंबर है। अब हम समझ चुके हैं कि कौन सी संख्या सम होगी, कौन सी संख्या विषम होगी। तो उनके आधार पे जो हमने अभी तक समझा है उसके आधार पे ये कुछ सवाल देखते हैं। बहुत ही आसान सवाल है, क्योंकि अगर एक बार आप समझ गए कि सम का मतलब क्या है तो आप ये सारे सवाल आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास में है, सबसे छोटी सम संख्या कौन सी है? तो सबसे छोटी सम संख्या कौन सी है, दो होती है। हम देख चुके हैं इसको, जो हमने सीरीज लिखी थी एक से लेकर दस तक की, उसमें सबसे छोटा कौन सा था, दो था, जिसमें दो का भाग जाता है, क्योंकि दो के पहले एक है, एक में जाएगा नहीं, तो दो सबसे छोटी सम संख्या बनेगी। अब अगला सवाल हमारे पास में है कि सबसे छोटी अभाज्य सम संख्या बताओ। तो अभाज्य संख्या हमारे पास में कौन-कौन सी थी, दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह। ये एक सीरीज है अभाज्य संख्याओं की, प्राइम नंबर्स की एक सीरीज है, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर हमें सम संख्या देखनी हो तो इनमें से सम संख्या कौन सी है, दो इनमें एक सम संख्या है। इसके अगर आगे भी आप बढ़ोगे तो आपको ये पता लगेगा कि दो के अलावा कोई सी भी ऐसी संख्या नहीं है जो कि सम हो और अभाज्य हो, क्योंकि सम होने के लिए उसमें दो का भाग जाना पड़ेगा और अगर किसी भी एक संख्या का भाग चला गया तो वो कभी भी अभाज्य नहीं बचेगी, वो संख्या भाज्य बन जाएगी, है ना। अगर दो के अलावा किसी और संख्या में दो का भाग चला गया, जैसे कि चार है, चार में अगर दो का भाग मैंने दे दिया तो ये क्या बन गया, ये तो भाज्य बन गया, कंपोजिट नंबर बन गया। इसलिए दो के अलावा कोई भी इवन नंबर हमेशा कंपोजिट नंबर रहेगा, प्राइम नंबर नहीं रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, कौन कौन सी अभाज्य संख्या सम संख्या है। तो ये उसी सवाल का यहाँ पे हमने पूछा था कि सबसे छोटी अभाज्य सम संख्या कौन सी है। अब हम पूछ रहे हैं कि कौन कौन सी अभाज्य संख्याएँ हैं जो कि सम संख्या है, तो ये हम बता चुके हैं कि केवल दो, ओनली दो एक ऐसी अभाज्य संख्या है जो सम संख्या, इसके अलावा और कुछ नहीं है, है ना। फिर अगला सवाल हमारे पास में है, कौन कौन सी सम संख्या अभाज्य संख्या है। अब ऐसी कौन कौन सी सम संख्याएँ हैं जो कि अभाज्य भी हों। तो सम संख्या कौन कौन सी हमारे पास में, दो है, चार है, छः है, आठ है, दस है, ये हमारी सम संख्याओं की सीरीज है, सम संख्या की श्रृंखला है। तो इसमें कौन कौन सी अभाज्य है, केवल और केवल दो। तो ये चीज़ आपको याद रखने वाली है यहाँ पे कि दो सबसे छोटी अभाज्य सम संख्या है और ये एकमात्र ऐसी संख्या है जो अभाज्य भी है और सम संख्या भी है, दोनों एक साथ में ही, ठीक है। अब इसके अलावा हमारे पास में यहाँ पे कुछ ट्रू फॉल्स क्वेश्चंस हैं जो कि हमारी 3.2 एक्सरसाइज जो है एनसीईआरटी बुक की उसके अंदर से लिए गए हैं। अब यहाँ पे पहला सवाल हम देखते हैं, दो विषम संख्याओं का योग भी विषम होता है। आपके पास में दो विषम संख्याएँ हैं, आपको उन्हें जोड़ना है और जोड़ के ये बताना है कि जो जोड़ आया है वो विषम होगा या सम होगा। तो इसका अपने को कैसे पता लगेगा, हम कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे ले लेते हैं। जैसे कि विषम संख्याएँ कौन कौन सी हैं, एक है और तीन है, इनका योग कितना है, चार है। तो क्या ये विषम है? नहीं है। इसका मतलब ये जो हमारा स्टेटमेंट है, ये जो कथन यहाँ पे दिया गया है, ये कथन गलत हो गया, ठीक है। इनफैक्ट जब भी हम कोई दो विषम संख्याओं को जोड़ेंगे तो उनका जो योग है वो हमेशा सम आएगा, ठीक है, हमेशा सम संख्या ही बनेगा। इस चीज़ को अपने को याद रखना है। कैसे बनेगा, क्योंकि पहली संख्या में से एक बचेगा रिमाइंडर, ठीक है, दो का भाग देने पर, दूसरी संख्या में से भी एक बचेगा और वो एक और एक जुड़ के दो बन जाएँगे, यानी कि दो का पहले पूरा पूरा भाग चला गया और फिर एक दो बचा जिसमें भी दो का पूरा पूरा भाग चला गया। तो दो विषम संख्याओं का योग हमेशा सम संख्या होता है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। कोई भी एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि आपने 21 और 23 को जोड़ दिया, दोनों विषम संख्याएँ हैं, इनको जोड़ के देखो, चार और दो और दो चार, चवालीस। तो दो विषम संख्याओं का योग हमेशा सम संख्या आएगा, इसको याद रखना है। तो अगला स्टेटमेंट हमारे पास में है कि सभी अभाज्य संख्याएँ विषम संख्या हैं। तो हमारे पास अभाज्य संख्या कौन कौन सी थी, दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, ये हमारी अभाज्य संख्याएँ हैं। अब हमको इनको देख के बताना कि क्या ये सारी की सारी विषम है, नहीं है, क्योंकि दो भी यहाँ पे आ रहा है, तो ये स्टेटमेंट भी हमारा फॉल्स हो गया। अगर इसमें ये होता कि दो के अलावा सभी अभाज्य संख्याएँ विषम हैं तो ये हमारा स्टेटमेंट ट्रू हो जाता, ये फिर कथन हमारा सत्य हो जाता, ठीक है। अगला कथन हमें क्या बोला गया यहाँ पे, दो सम संख्याओं का गुणनफल सदैव सम होगा, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे क्या पता लग रहा है कि दो अगर सम संख्याएँ हैं, यानी कि वो दो के गुणज हैं, और अगर कोई भी एक संख्या दो की गुणज बन गई तो उनका गुणा करने पर, चाहे आप उसको कितने से भी गुणा कर दो, दो तो उसके अंदर आ गया, जैसे दो आ गया तो उनका गुणनफल सदैव सम होगा। तो ये हमारा क्या हो गया, ट्रू हो गया। अगर आपको देखना है तो एग्जाम्पल देख लो, जैसे कि दो गुणा चार गुणा करने पे कितना आ गया, आठ आ गया। अब ये कितना भी नंबर हो, जैसे कि मैं लिख दूँ सोलह गुणा बत्तीस, अब आप यहाँ पे क्या देखोगे कि इसमें तो दो का भाग जाता है, तो जब भी यहाँ पे दो का भाग जाता है तो एक अगर संख्या में भी दो का भाग चला गया दोनों में से, तो वो हमारा हमेशा सम संख्या बनेगा। इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर दोनों सम संख्याएं हैं तो उनका गुणनफल सदैव सम होगा, ट्रू है। अगर एक विषम और एक सम संख्या भी होगी तो भी उनका गुणनफल हमेशा सम होगा, इस चीज़ को आपको याद रखना है। लेकिन अगर दो विषम संख्याएं आ गई तो उनका जो गुणनफल होगा वो हमेशा विषम होगा, ठीक है, गुणनफल हमेशा विषम होगा, ये चीज़ अपने को याद रखनी है यहाँ पे, ठीक है। तो अगर दो सम संख्याओं का गुणा किया जा रहा है तो भी सम बनेगा, एक विषम और एक सम संख्या का गुणा किया जाता है तो भी सम बनेगा, लेकिन अगर दो विषम संख्याओं का गुणा किया जाएगा तो वो हमेशा विषम बनेगा। ये चीज़ें आपको गुणा करने में और जोड़ने में याद रखनी है सबके सब, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग सम संख्याएं और विषम संख्याओं को पढ़ सकते हैं और इनसे रिलेटेड जितने भी हमारे पास में सवाल हैं उनको हम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है।